असलाम उलेकुम दोस्तों, 21 जुलाई 1969 को अमेरिकन आस्ट्रोनॉट नील आमस्ट्रॉंग ने चांद पर अपना पहला कदम रखा, बिला शुबाई ये टेक्नालोजी और इंसान की बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, मगर चांद पर पहुंचने की ये रेस एक फोकल पॉइ का हिसा थी, इंटरनेशनल रिलेशन्स में कोल्ड वार उस मखसूस टाइम पिरियड को माना जाता है, जो जैनरली वर्ड वार टू के खतम होने से लेकर सुवेट यूनियन की डिस इंटिग्रेशन तक का वक्त है, इस मखसूस टाइम पिरियड में वर्ड स्टेज पर दो ल से एक है, कोल्ड वार के दोनों की प्लेयर्स यूनाइटिड स्टेट्स और सुवेट यूनियन की लॉंग रेंज वैलिस्टिक मिसल्स रेस, स्पेस रेस की वज़ा बनी, जो आने वाले वक्तों में साइन्टिफिक रिसर्च प्रोग्राम में बदल गी, 1955 को दोनों पावर् स्पेस में पहला सेटलाइट, 4th October 1957 को सुवेट यूनियन ने बेचा, इसका नाम स्पुतनिक 1 था, इसके कुछ ही महीनों बाद सुवेट यूनियन ने एक दूसरा सेटलाइट, स्पुतनिक 2 परबिट में बेचा, और इंटरस्टिंगली उसमें एक डॉग जिसका नाम जानज करने की पावर और कैपेबिलिटी यूनियटिट से ज्यादा है, और सुवेट यूनियन की इस सुपीडियोरिटी से, अमेरिकन मेन लेंड्स को थरेट बिल्कुल हो सकता है, अब यहां से अमेरिका ने सुवेट यूनियन के इस बढ़ते हुए इंपक्ट को सिरियस इना शुरू किया और इसको काउंटर करने के लिए 1958 को एक स्पेस एजंसी नेशनल एरोनाटिक्स एंड स्पेस एड्मिनिस्ट्रेशन जिसे उर्फ आम में हम नासा के नाम से जानते हैं उसकी बुनियाद रखी लेकिन आने वाले छे सालों में सुवेत यूनियन ने अपने फ स्पेस का टाइटल भी सुवेत यूनियन के नाम ही गया ये 12 एपरिल 1961 का दिन था जब सुवेत कोस्मोनाट यूरी गेगेरियन वास्टॉक वन में ट्रैवल करते हुए आउटर स्पेस में जाने वाला पहला इंसान बन गया सुवेत यूनियन स्पेस रेस में इस तेजी से कामियाबियों के जंडे गाड रहा था कि अमेरिका के पास इस को रिस्पॉंड करने के इलावा कोई आप्शन थी ही नहीं अमेरिका ने सिर्फ एक ही माह के अंदर सुवेत यूनियन की इस अचीवमेंट को रिस्पॉंड किया और 5 मैं 1961 को अपनी पहली हूमन स्पेस फ्लाइट मरकरी रड्स्टों 3 जिसे अपॉलो 14 का नाम दिया गया उसको खिला में बेचा इस स्पेस फ्लाइट में जाने वाला क्रू अलन शेफर्ड आउटर स्पेस में जाने वाला पहला अमरीकी और दूसरा इनसान बन गया 25 मैं 1969 को प्रेजिडेंट जॉन अफ कैनेडी ने कॉंग्रिस के जॉइन सेशन को अड्रेस करते हुए कहा मेरा मानना है कि इस काउम को ये अश्रा खतम होने से पहले इनसान के चांद पर उतरने का अपना मकसद हासिल करने का अज्म कर लेना चाहिए इवेंचुली इस डेक्लेरेशन ने स्टार्टिंग गन का काम किया और युनाइटिड स्टेट्स और सुवेत यूनियन के दर्मियान चांद पर उतरने की बकायदा रेस शुरू हो गई मगर सुवेत यूनियन ने अपनी पहल की रिवायत को बरकरार रखते हुए बहुत से मिशन्स में अमेरिका को कम्पीट किया जैसा के 1963 में फस्ट वूमेन इन स्पेस वेलन्टाइन टेरशकोवा 1964 में फस्ट मल्टिपल स्पेस क्र्यू वशकोद वन 1965 में फस्ट स्पेस वॉक अलक्सी लियोनोव लेकिन सुवेत यूनियन की इन पैदर पैकामियाबियों के तीन साल बाद यूनाइटिड स्टेट्स ने अपने अपॉलो प्रोजेक्ट जो के इनसान को चांद पर ले जाएगा उस पर सीरियसली काम शुरू कर दिया अमेरिका ने स्पेस में इनसानों की सर्वाइवबिलिटी को टेस्ट करने के लिए अपने छे अस्टोनाट्स को मरकरी प्रोग्राम के थुरू स्पेस में बेजा इसके फोरण ही बाद प्रोजेक्ट गेमनी के थुरू 10 क्रूज को खला में बेजा गये ये दोनों प्रोग्राम 1965 और 66 के दर्मयान किये गए आगे चल कर इनी प्रोग्राम्स ने मिशन अपॉलो की बुनियाद रखी लेकिन इससे पहले कि फिनिश फ्लैग का मुमेंट आए एक बहुत बड़ी ट्रैजेडी हो जाती है ये 1967 की बात है जब लाँच पैड पर टेस्ट के दुरान ही फस्ट मैंड अपॉलो कैपसॉल में आग भड़क उठती है कैपसॉल में मुझूद तीनो क्रिव मेंबर्स एड़ड वाइट, गस ग्रिसन और जौर चैफी मुकमल तोर पर जल जाते हैं इसी साल सुवेट यूनियन को भी भारी नुकसान उठाना पड़ता है जब कोस्मोनाट वलादी मीर कैमरोव की फस्ट फलाइट स्पेस क्राफ्ट सियोन्ज जमीन से टकरा जाती है इसके फोरण ही बाद सुवेट चीफ स्पेस डिजाइनर सरजई कोरलोव की एक मेडिकल ओपरेशन के दुरान डेथ हो जाती है अभी कुछ ही रोज पहले इस शखस को सुवेट मून प्रोग्राम को रन करने के लिए अथराइज किया गया था दरसल इस शखस की मौत सुवेट स्पेस अंबिशन के लिए एक बहुत बड़ा दचका थी 1968 की गर्मियों के दिन थे जब अमरीकी इंटेलिजन्स को खबर हुई कि सुवेट यूनियन चांड पर पहुँचने के लिए एक मैसिव रोकिट लाँच करने चा रहा है अब इस खबर के पहुँचने की देर थी कि अमेरिकन कॉरिडोर्स आफ पावर में खलबली माच गई अब या तो अपॉलो मिशन को चांड पर लेंडिंग की टेस्टिंग के लिए बेज़ा जाए जो के अभी मुकमल तोर पर तैयार ही नहीं था या फिर नासा के अपने रॉकिट दि सैटन फिफ्ट को इनेगुरल मैंड फलाइट के लिए बेज़ा जाए इस फलाइट का मकसद तीन आस्ट्रोनाट्स को चांड के गिर्द चक्र लगाने के लिए बेज़ना था बहुत ज़्यदा तनसर्टेशन के बाद नासा के तब के अड्मिनिस्ट्रेटर जेम्स वेब ने फैसला किया कि वो सैटन फिफ्ट को बेज़ेंगे उसका मतलब ये था कि अगर ये मिशन सक्सेस्फुल होता है तो युनाइटेट स्टेट्स पुलिटिकल मुमेंटम गेन कर जाएगा जिसका मतलब ये होगा कि अब हम बहुत जल्द चांद पर उतरने के काबिल भी हैं दूसरी तरफ सुवेत यूनियन भी मून आर्बिट में मिशन बेजने का प्लैन कर तो रहा था मगर इसमें मजूद करू कोई कॉस्मोनोट नहीं बलके कुछ पोदे, छोटे छोटे जानवर और पेर आफ टॉर्टाइज था इस मिशन ने सप्टेंबर 1968 को फ्लाइ किया इसके महज तीन माँ बाद अमेरिकन अपॉलो 8 ने फ्लाइ किया 21 जुलाइ 1969 को अमेरिकन आस्ट्रोनोट नील आमस्ट्रॉंग चांद की सता पर कदम रखते हैं और ये कहने के काबिल होते हैं कि ये इनसान के लिए एक छोटा सा कदम जबके इनसानियत के लिए एक बहुत बड़ी जस्त यानि छलांग है बिलाखिर बेटर और्गनाजेशन और हायर फंडिंग लेवल ने अमेरिकन स्पेस रेस को कामियाबी से हम किनार किया चांद पर पहुँचने की रेस जीती जा चुकी थी इसी दुरान सुवेट गवर्मेंट ने ये कलेम किया कि उन्हें चांद पर उतरने में कोई दिर्चस्पी नहीं मगर अश्रों बाद ये कलेम घलत साबित हुआ दरहकीकत सुवेट यूनियन ने लियूनर लेंडिंग क्राफ्ट बनाने की बहुत कोशिश की लेकिन वो प्रोग्राम फैल हो गया और उसे मुकमल तोर पर राज में रखा गया